हेलो गाइज आजकी इस वीडियो में जानने वाले हैं आयरेंड गैस प्लांट पेट्रोकेमिकल प्लांट या किसी अन्य प्लांट में यूज होने वाले हीट एक्षेंजर के पार्ट्स के बारे में heat exchanger में क्या-क्या parts होते हैं और parts का क्या-क्या काम होता है मैं प्रेम बुश्वाहा आपका चैनल piping in mechanical gang में तेह दिल से स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं जैसा कि आप देख पा रहा है यह है floating edge cell and tube type heat exchanger उसमें यह है cell यह है cell side inlet जहां से hot fluid को गुसाय जाता है यह है cell outlet जहां से गरम fluid ठंडा होकर निकलता है यह है tube side inlet जहां से cold fluid को इन किया जाता है यह है tube side outlet जहां से fluid को बार निकला जाता है जो गरम या पेपराईजेशन होकर बार निकलता है यह है channel head यह है channel cover किसी-किसी heat exchanger में channel head के जब अपर distributor लगा रहता है तो यह है distributor यह है pass partition plate जिसे fluid यहां से दूसरी तरफ नहीं जाएगा इस तरफ से गुसेगा और दूसरी तरफ से निकलेगा जिसके लिए pass partition plate लगाया जाता है यह है tube bundle कई सारे tube के गुच्छे को tube bundle का जाता है यह है baffles plate जो कई सारे tube को connect करके tube bundle का शेफ दे जता है जिसे tube अपने जगा पर ही बदे रहे हैं इधर उधर नहीं हो सके यह है tie rod जो baffles में vibration generate होते हैं तो tie rod baffles को support देने का काम करते हैं एक heat exchanger में 4-5 या 6 tie rod लगे होते हैं यह है tube seat जिसमें कई सारे hole होते हैं उस hole में tube को fit के जाता है एक heat exchanger में 2 tube seat लगे होते हैं यह है floating head cover या tube seat को cover करता है यह है spacer और यह है split ring यह जो देख रहे हैं यह back cover या doom cover है जो floating head को cover करने का काम करता है यह है impeachment plate जो cell inlet के ठीक सामने tube bundle पर लगा होता है जो tube को erosion corrosion और high velocity impact से बचाता है तो यह था heat exchanger के parts के बारे में और heat exchanger के बारे में और जानना चाहते हैं तो मेरे playlist से heat exchanger वाला वीडियो देख सकते हैं अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करें अगर आप channel पर नहीं हैं तो channel को subscribe करके notification bell को press करके all all option को भी दबाएं तक कि हमारे वीडियो का notification आप तक पहुंच चके और आपको कुछ भी question पूछना है तो comment box में comment करें मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए जय